हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट 8 वीडियो इस चैप्टर का। पार्ट 8 वीडियो में प्रश्नावली 1 C पे है और क्वेश्चन नंबर है आपका 1। कह रहा है सिद्ध कीजिए कि तीन रूट तीन एक परिमेय संख्या नहीं है। तो पहले हमें क्या साबित करना होगा कि रूट तीन जो है आपकी एक परिमेय संख्या नहीं है। उसके बाद हम लोग तीन रूट तीन की बात करते हैं। चलिए पहले हम लोग रूट तीन की बात कर लेते हैं। माना रूट तीन एक परिमेय संख्या है, हमें ऑपोजिट लेना होगा, आपको पता है ना, परिमेय संख्या है। तो हम दो पूर्णांक ए तथा बी ले सकते हैं कि रूट तीन बराबर में ए बटा बी। देखो यह आपकी एक क्या है, परिमेय संख्या हमने माना है, और ए बटा बी के रूप में जब पूर्णांकों को लिख देंगे तो ये भी आपकी एक परिमेय संख्या हो जाएगी। और यहाँ पे ध्यान रखना होगा कि बी कभी भी जीरो के बराबर नहीं होगा, हर कभी भी जीरो के बराबर नहीं होता है परिमेय संख्या के लिए, हम लोग जानते हैं। यहाँ लिखेंगे कि जहां ए तथा बी असहभाज्य है, असहभाज्य है या फिर सह अभाज्य है, ये भी लिख सकते हैं, सह अभाज्य है ये भी हम लोग यहाँ लिख सकते हैं। यानी ए और बी का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर यानी एच सी एफ 1 है, यानी कि दोनों जो है इनका एच सी एफ, ए और बी का एच सी एफ क्या है, 1 के बराबर है। कहने का मतलब है कि ये परिमेय संख्या का सरलतम रूप है। ठीक है, अब क्या लिखेंगे, दोनों तरफ वर्ग करने पर, तो वर्ग करिएगा तो यहाँ हो जाएगा रूट तीन का स्क्वायर और इधर हो जाएगा ए बटा बी का होल स्क्वायर। तो यहाँ तीन बराबर में आ जाएगा ए स्क्वायर बटा बी स्क्वायर, यानी कि यहाँ से हम लिख सकते हैं थ्री बी स्क्वायर बराबर में ए स्क्वायर। ये जाके इसमें गुना कर दिया। चलिए इसका मीनिंग क्या हुआ, यहाँ पे अगर हम लोग तीन को उधर भाग में लेके चल रहे हैं तो बी स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, ए स्क्वायर बटा तीन के। देखो बी स्क्वायर, बी क्या है आपका, एक पूर्णांक है और पूर्णांक का वर्ग भी एक पूर्णांक ही होगा। तो ए स्क्वायर में तीन से भाग देने पर जब पूर्णांक प्राप्त हो रहा है, इसका मतलब कि ए स्क्वायर तीन से विभाज्य है, है ना, क्या लिख सकते हैं, अतः अतः ए स्क्वायर तीन से विभाजित है या विभाज्य है, ये भी लिख सकते हैं। और जब ए स्क्वायर तीन से विभाजित है इसलिए ए तीन से विभाजित होगा। हम लोग एक प्रमेय पढ़े हैं ना पिछले वीडियो में, है ना, ए स्क्वायर जब तीन से विभाजित है तो ए भी तीन से विभाजित हो जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, यहां पर मान लेंगे ए बराबर में थ्री सी, जहां सी एक पूर्णांक है। सी क्या है आपका? एक पूर्णांक है। तो यहाँ से अब यहाँ रखेंगे तो थ्री बी स्क्वायर बराबर में आ जाएगा, ए के जगह पे थ्री सी हो जाएगा, है ना। यहाँ पे सॉल्व करते हैं, थ्री बी स्क्वायर बराबर में नाइन सी स्क्वायर, ये तीन जाएगा भाग में, तो यहाँ से बी स्क्वायर बराबर में आ जाएगा थ्री सी स्क्वायर। इसका भी मीनिंग समझिए, ये तीन इधर भाग में आएगा तो बी स्क्वायर बट्टा तीन बराबर सी स्क्वायर, सी स्क्वायर यानी सी जब एक पूर्णांक है तो इसका वर्ग भी एक पूर्णांक ही होगा। तो जब बी स्क्वायर में तीन से भाग देने पे एक पूर्णांक प्राप्त हो रहा है, अतः अतः बी स्क्वायर तीन से विभाजित है, विभाजित है। जब ये तीन से विभाजित है बी स्क्वायर, इसलिए इसलिए बी तीन से विभाजित होगा, विभाजित होगा। हमने ऊपर देखा था कि ए और बी क्या है, असहभाज्य है, यानी कि उनका एचसीएफ जो है वन आ रहा था, ठीक है, उनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन हो रहा था। लेकिन यहाँ देख रहे हैं कि ए तीन से विभाजित है और बी भी तीन से विभाजित है, अतः अतः ए और बी में कम से कम एक उभयनिष्ठ उभयनिष्ठ गुणनखंड तीन है। एक उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या है, तीन है। परंतु हम लोग ऊपर देखे थे, परंतु इससे इस कथन का विरोधाभास विरोधाभास होता है कि ए और बी असहभाज्य है या सह अभाज्य है, ठीक है। इसे इसका उल्टा हो रहा है ना जी। यहाँ तो हम लोग देख रहे हैं कि इन दोनों में कॉमन फैक्टर आपका कम से कम एक तीन हो जा रहा है, लेकिन ऊपर देख रहे थे कि सिर्फ वन हो रहा है। इसलिए इसलिए हमारी कल्पना गलत है कि रूट तीन एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। इस इसलिए या अतः रूट तीन एक परिमेय संख्या नहीं है। हमें नहीं है दिखाना था ना, कभी कभी अपरिमेय भी कह देगा दिखाने के लिए, तो यहाँ पे बस खाली लिख देते कि अपरिमेय है, परिमेय नहीं है तो अपरिमेय है, या फिर लिख सकते हैं परिमेय संख्या नहीं है। अब देखो पहले इतना काम कर लेना होगा, उसके बाद हम लोग अब तीन रूट तीन की बात करेंगे। अब मान लेंगे तीन रूट तीन एक परिमेय संख्या है, यदि यह संभव है, यह संभव है तो हम लोग मान लेंगे कि तीन रूट तीन क्या है, एक आपकी परिमेय संख्या है। तो हम दो पूर्णांक, कोई और पूर्णांक ले लेंगे, P तथा Q, जहां Q not equal to zero होगा, ले सकते हैं कि तीन रूट तीन बराबर में P बटा Q, जहां P तथा Q असहभाज्य है या सह अभाज्य है, ये भी लिख सकते थे। ठीक है, अब इस तीन को इधर ले जाते हैं, रूट तीन बराबर में P बटा में थ्री क्यू। ठीक है, अच्छा हम लोग देख रहे हैं एल एच एस के तरफ रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, अभी हमने साबित किया है, यानी कि परिमेय नहीं है, परिमेय नहीं है, परिमेय संख्या नहीं है। और अगर आर एच एस में देखा जाए तो P, Q और थ्री पूर्णांक है ना ये तीनों, इसलिए P बटा थ्री क्यू एक परिमेय संख्या है। तो एक तरफ ये परिमेय संख्या है और एक तरफ परिमेय संख्या नहीं है, तो क्या ये कभी बराबर हो सकते हैं? नहीं ना हो सकते हैं। तो इससे इस कथन का विरोधाभास, विरोधाभास प्राप्त होता है कि तीन रूट तीन एक परिमेय संख्या, परिमेय संख्या है, अतः तीन रूट तीन एक परिमेय संख्या नहीं है, परिमेय संख्या नहीं है। या यह भी कह सकता था कि तीन रूट तीन एक अपरिमेय संख्या यह दिखाइए, तो वो भी हम लोग करते तो यही करते, जहां परिमेय संख्या नहीं है के जगह पे वहां अपरिमेय लिख देते। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, क्या रहा, सिद्ध कीजिए कि रूट पांच एक अपरिमेय संख्या है। जैसे मैंने रूट तीन का आपको बताया है ना, उसी तरह यहाँ भी साबित करेंगे, बस तीन के जगह पांच आ जाएगा। माना रूट पांच एक परिमेय संख्या है, इसको क्या मान लेंगे, परिमेय संख्या मान लेंगे, उल्टा मानेंगे, मैंने आपको पहले ही बताया। चलिए, तो हम दो पूर्णांक ए तथा बी, यहाँ बी ज़ीरो के बराबर नहीं होगा, ले सकते हैं कि रूट पांच बराबर में ए बटा बी, जहां ए और बी असहभाज्य है, यानी कि इन दोनों का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है, वन है, यानी कि ये परिमेय संख्या का सरलतम रूप है। दोनों तरफ वर्ग करने पर, तो इधर हो जाना है रूट पांच का स्क्वायर और इधर हो जाएगा ए बटा बी का होल स्क्वायर, इधर पांच और इधर आ जाएगा ए स्क्वायर बटा बी स्क्वायर, यानी कि यहां से लिख सकते हैं पांच बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर। इसका मीनिंग समझिए, यहाँ पे ये रफली मैं आपको समझा रहा हूँ कि बी स्क्वायर प्राप्त हो जाता है कब, जब ए स्क्वायर में पांच से भाग करते हैं, तो बी स्क्वायर जो होगा आपका एक पूर्णांक होगा, तो जब किसी ए स्क्वायर यानी कि किसी पूर्णांक में किसी सं, आ, क्या कहते हैं परिमेय सॉरी अभाज्य संख्या से भाग करने पर एक पूर्णांक प्राप्त हो जाए तो यहाँ कह सकते हैं कि ए स्क्वायर पांच से विभाज्य है। अतः ए स्क्वायर पांच से विभाजित है। और जब ए स्क्वायर पांच से विभाजित है, जो हम प्रमेय पढ़ाए हैं उसके अनुसार लिख सकते हैं, इसलिए ए पांच से विभाजित होगा, पांच से विभाजित होगा। ठीक है, अब देखिए, अब इसके बाद मैं मान लूंगा ए बराबर में फाइव सी और जहां सी एक पूर्णांक है, ठीक है, तो फाइव बी स्क्वायर बराबर में यहाँ पे हो जाएगा ए के जगह पे फाइव सी आ जाएगा, फाइव सी का होल स्क्वायर, यानी कि फाइव बी स्क्वायर बराबर में पच्चीस सी स्क्वायर। इसको भाग में ले जाऊंगा तो बी स्क्वायर बराबर में फाइव सी स्क्वायर आएगा। इसको हम लोग नीचे ले जाएंगे तो यहाँ पे देख रहे हैं कि बी स्क्वायर में पांच से भाग देने पे सी स्क्वायर आ रहा है, यानी कि एक पूर्णांक आ रहा है। तो इसलिए यहाँ कह सकते हैं कि अतः अतः बी स्क्वायर पांच से विभाजित है, इसलिए ए, ये आपका जो बी है पांच से विभाजित होगा, विभाजित होगा या विभाज्य है। अतः यहाँ देख रहे हैं ए पांच से विभाजित है, बी भी पांच से विभाजित है, अतः ए और बी, ए और बी में कम से कम, कम से कम एक उभयनिष्ठ, ए और बी में, सॉरी ए और बी में कम से कम एक उभयनिष्ठ गुणनखंड, पाँच है। लेकिन हम लोग ऊपर क्या लिखे थे कि ए और बी असहभाज्य है ना, परंतु परंतु इससे इस कथन का विरोधाभास प्राप्त होता है कि ए और बी असहभाज्य है, असहभाज्य है। इसलिए हमारी हमारी कल्पना गलत है कि रूट पांच एक परिमेय संख्या है। अतः रूट पांच एक रूट पांच एक अपरिमेय संख्या है। तो पहले मैं रूट पांच को अपरिमेय संख्या दिखा दिया, समझ गए ना, समझ गए। अब देखिए इसी के आधार पर अगला क्वेश्चन दिया है, उसको देख लिया जाए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए ना, सिद्ध कीजिए कि तीन प्लस दो रूट पांच एक अपरिमेय संख्या है। तो पहले हमें क्या करना होगा कि ये रूट पांच को साबित करना होगा कि अपरिमेय संख्या है। तो जो अभी मैंने क्वेश्चन नंबर दो को बताया, सेम टू सेम पूरा का पूरा आप उतार देंगे। यहाँ पे लिखेंगे कि पहले साबित करें, मैं आपको बता रहा हूं ये, ठीक है, आप नहीं लिखेंगे, साबित करें कि रूट पांच एक अपरिमेय संख्या है। तो ये आपको पहले साबित करना होगा, समझे ना। पहले आपको ये साबित करना होगा कि रूट पांच एक अपरिमेय संख्या, यानी कि जो मैंने अभी ये बताया ना ऊपर, ये पूरा का पूरा आपको लिखना होगा, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है मैं आपको बताता हूं। फिर उसके बाद क्या करना है, मान लेंगे कि तीन प्लस दो रूट पांच एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है, और लिख देंगे कि यदि यह संभव है, यदि यह संभव है तभी मान रहे हैं, ठीक है। आप फिर क्या लिखेंगे, तो हम दो पूर्णांक ए तथा बी, दूसरा कोई पूर्णांक ले लेते हैं, पी तथा क्यू ले सकते हैं कि तीन प्लस दो रूट पांच बराबर में पी बटा क्यू, जहां पी और क्यू असभाज्य है, असहभाज्य है, समझे ना। अब तीन को उधर ले जाते हैं, दो रूट पांच बराबर में p बटा q माइनस तीन, दो रूट पांच बराबर में इधर एलसीएम लेते हैं q, p माइनस का थ्री क्यू। अब इस दो को भाग में ले जाते हैं, रूट तीन को इधर अकेले, रूट पांच जो है उसको अकेले कर देंगे, p माइनस थ्री क्यू बटा में टू क्यू, ऐसे हम लोग लिख सकते हैं ना। अब देखिए एल एच एस में देखिए कि रूट पांच एक अपरिमेय संख्या अभी हमने ऊपर दिखाया है, अपरिमेय संख्या है। अच्छा, अब आर एच एस में देखा जाए, आर एच एस में तो वहां पर पी, क्यू, टू और थ्री पूर्णांक है, ये सब पूर्णांक दिए गए हैं, इसलिए p माइनस थ्री क्यू यानी कि दो पूर्णांकों का अंतर और बटा में एक पूर्णांक, तो क्यू भी तो आपका एक पूर्णांक होगा ना, तो पूर्णांक बटा पूर्णांक एक परिमेय संख्या हुआ ना। तो देखो एक तरफ आपका परिमेय संख्या है और एक तरफ अपरिमेय, तो ये कभी बराबर होगा? नहीं होगा। इससे इस कथन का विरोधाभास, विरोधाभास प्राप्त होता है, प्राप्त होता है कि आपकी जो थी क्या था जी, तो तीन पल, तीन प्लस दो रूट पांच था ना, तीन प्लस दो रूट पांच एक परिमेय संख्या है। अतः, अतः तीन प्लस दो रूट पांच एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, हमने साबित करके दिखा दिया, समझ गए ना। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, कह रहा है सिद्ध कीजिए कि रूट सात एक अपरिमेय संख्या है। पिछले क्वेश्चन जैसे मैंने रूट फाइव वाला बताया था, क्वेश्चन नंबर टू उसी की तरह है। मैं क्या लिखूंगा, माना रूट सात एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है, रूट सात क्या है, एक परिमेय संख्या है, तो हम दो पूर्णांक, दो पूर्णांक ए तथा बी, जहां बी क्या होगा नॉट इक्वल टू जीरो, ले सकते हैं कि, कि रूट सात बराबर में ए बटा बी, जहां ए और बी असहभाज्य है, यानी कि उनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन है। एचसीएफ क्या है? वन है ए और बी का। ठीक है, अब क्या लिखेंगे? दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग करने पर क्या हो जाएगा इधर? रूट सात का स्क्वायर बराबर में ए स्क्वायर बट्टा बी स्क्वायर, यानी कि सात बराबर में आ जाएगा, सॉरी सात बराबर में आ जाएगा यहां से, सात बराबर में ए स्क्वायर बट्टा बी स्क्वायर, यानी कि सेवन बी स्क्वायर बराबर में क्या हो जाएगा? A square. Seven B square किसके बराबर हो जाएगा? ए स्क्वायर के। तो यहां देखिए इसका मीनिंग समझिए, ए स्क्वायर में सात से भाग देने पर बी स्क्वायर यानी कि यह एक पूर्णांक प्राप्त हो रहा है, यानी कि ए स्क्वायर सात से विभाज्य है, अतः ए स्क्वायर सात से विभाजित है, विभाजित है। तो जब ए स्क्वायर सात से विभाजित है इसलिए ए सात से विभाजित होगा, ए जो होगा सात से विभाजित होगा। ठीक है, अब यहां पे हम लोग मान लेंगे ए बराबर में सेवन सी, जहां सी एक पूर्णांक है, सी क्या है आपका? एक पूर्णांक है, समझे ना। अब देखिए इसके बाद मैं क्या करता हूं, यहां पे रख दूंगा सेवन बी स्क्वायर बराबर में सेवन सी का होल स्क्वायर, यानी कि सेवन बी स्क्वायर बराबर में आ जाएगा उनचास सी स्क्वायर, ये जाएगा भाग में तो बी स्क्वायर बराबर आ जाएगा सेवन सी स्क्वायर। यहाँ इसका मीनिंग क्या हुआ कि बी स्क्वायर में सात से भाग देने पर सी स्क्वायर एक पूर्णांक आ रहा है, इसलिए यहाँ लिख सकते हैं अतः बी स्क्वायर सात से विभाजित विभाजित है। अच्छा, जब बी स्क्वायर सात से विभाजित है इसलिए बी सात से विभाजित होगा, बी जो है सात से विभाजित होगा। अच्छा, ए भी विभाजित हो रहा है और बी भी सात से विभाजित हो रहा है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं अतः ए और बी, ए और बी में कम से कम, कम से कम एक उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ गुणनखंड, गुणनखंड सात है। और जब एक उभयनिष्ठ गुणनखंड सात है, लेकिन हमने ऊपर क्या देखा था कि ए और बी असहभाज्य, यानी उनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन ही हो रहा था, तो यहाँ पे लिख सकते हैं परंतु, परंतु इस, इससे इस कथन का, विरोधाभास विरोधाभास प्राप्त होता है, प्राप्त होता है कि ए और बी असहभाज्य है, असहभाज्य है, ठीक है। इसलिए हमारी कल्पना गलत है कि रूट सात एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। अतः रूट सात एक अपरिमेय संख्या है। समझ गया, कोई दिक्कत नहीं है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। या हम लोग इस वीडियो को यहीं पे एंड कर देते हैं, बाकी क्वेश्चन अगले वीडियो में देखा जाएगा। तो आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है PATH FINDER CLASSES Chhapra, दूसरा है आपका Bharati Bhawan Ravikant sir, Bharati Bhawan Ravikant sir, और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे संबंधित नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और इस वेबसाइट पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स को, उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सारे क्वेश्चन को डाउनलोड कर सकते हैं जो आपके एग्जाम से रिलेटेड है।